हेलो स्टूडेंट्स, तो महाराष्ट्र के स्टूडेंट बहुत समय से मुझसे एक ही चीज पूछ रहे हैं, सर रिजल्ट आ गया है, अब नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, हमें क्या स्टेप लेना है, तो समझ लीजिए। लेकिन उससे पहले सब्सक्राइब जरूर करिए चैनल को, क्योंकि चैनल नया है और आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो आपके सामने इस तरह के नोटिफिकेशन निकल जाते हैं, आप ऐसे वीडियोस मिस कर देते हैं। तो भाई क्या करना है अपने को नेक्स्ट, देखिए अगर आपको कोई कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है, ठीक है, अगर नंबर वन केस कोई कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है, ठीक है, कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है, कुछ नहीं करना है आपको। Second Round में आप अपने आप आ जाएंगे, Second Round में आप चॉइस फिल करना, आगे बढ़ जाना, ठीक है। सेकंड केस, अगर कॉलेज अलॉट हो गया है, आपने जो चॉइस फिलिंग की थी उसमें से आपको कोई कॉलेज अलॉट हो गया है, now there are two chances. अब अपने को क्या करना है भाई, नंबर वन, या तो अपन चाहते हैं कि मुझे ये कॉलेज लेना है, मुझे ये कॉलेज अच्छा लग रहा है, मुझे और कोई कॉलेज नहीं चाहिए, ठीक है, यही कॉलेज फाइनल करना है, ठीक है। अगर आप चाह रहे हैं सेम कॉलेज, सेम कॉलेज चाह रहे हैं आप, तो क्या करिए, जाइए ज्वाइन कर लीजिए कॉलेज को, ठीक है, ज्वाइन कर लो कॉलेज को। क्या करना है, ज्वाइन करना है कॉलेज को। ज्वाइन कैसे करना है, कॉलेज जाना है, सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर के, फीस लेकर के और कॉलेज जाकर के फीस सबमिट करनी है। सात तारीख लास्ट डेट है, उससे पहले पहले आप जाइए ज्वाइन कर लीजिए। साथ ही साथ आपको क्या करना है, एक और काम, स्टेटस रिटेंशन फॉर्म भरना है। Status retention form, status retention form आपको कहां मिलेगा, आपका जो ब्रोशर था, आपका जो महाराष्ट्र काउंसलिंग का ब्रोशर था, उसके अंदर अगर आप जाएंगे, अगर आप इसके अंदर देखते हैं annexure number, annexure number J, annexure J, आपका जो ब्रोशर है, महाराष्ट्र की जब काउंसलिंग स्टार्ट हुई थी आपको एक ब्रोशर भी प्रेजेंट है, आप जाकर के महासेट की जो वेबसाइट है उसके ऊपर देख सकते हैं। तो वहां पर पहले स्टार्टिंग में सब कुछ लिखा हुआ है, कैसे कैसे क्या करना है। उसके बाद में एनेक्सर्स हैं, A B C D E F I J, J number का जो एनेक्सर है उसको आप निकलवाना, प्रिंट आउट उसका भरना अपने हाथों से और उसे कॉलेज को दे करके आना। जब आप ज्वाइन करेंगे ना तभी दे करके आना कि हमें स्टेटस रिटेंशन भरना है। साथ ही साथ ऑनलाइन भी अगर आपको ऑप्शन दिखता है तो वहां पर भी आप स्टेटस रिटेंशन कर लेंगे कि हमें रिटेन करना है, यानी कि इसी को रखना है, हमको कुछ छोड़ना नहीं है, ठीक है। अगर आपने ऐसा कर लिया तो आगे के किसी भी राउंड में आपको कोई दूसरी सीट नहीं मिलेगी और आपको यही कॉलेज मिल जाएगा, कंफर्म हो जाएगा। सेकंड केस, अगर आपको बेटरमेंट चाहिए, अगर आपको चाहिए कि आपको कॉलेज नंबर सपोज 1 2 3 4 5 में से आपको जो कॉलेज अलॉट हुआ that is college number 8, आपकी प्रेफरेंस लिस्ट में जो कॉलेज नंबर 8 था वो आपको अलॉट हो गया। आपको चाहिए कि मुझे इससे बेटर वालों में से कोई मिले, तो क्या करना, बेटरमेंट के लिए आपको जाना है कॉलेज, ज्वाइन करना है, ज्वाइन द कॉलेज। तरीका क्या है, वही कॉलेज ज्वाइन करने के लिए फीस सबमिट करना, सब चीजें डॉक्यूमेंट्स ले जाके सबमिट करना, लेकिन स्टेटस रिटेंशन फॉर्म मत भरना। क्या नहीं करना है, स्टेटस रिटेंशन फॉर्म नहीं भरना है। क्या करना है भाई आपको, no status retention form, status retention form नहीं भरना है। किस केस में, अगर आपको इससे बेटर चाहिए, बेटरमेंट चाहिए, जाइए कॉलेज में ज्वाइन करिए और इसके बाद नेक्स्ट राउंड में आपको अपने आप उसके आगे वाले राउंड्स में कुछ बेटर मिल जाएगा अगर सीट अवेलेबल हुई तो। और Second Round में भी यही सेम काम, काम होगा आपका। अगर Second Round में भी आपको नहीं चाहिए, आपको लगता है मॉपअप में इससे बेटर मिले मुझे, वापस से स्टेटस रिटेंशन मत भरना। स्टेटस रिटेंशन किसी ने भर दिया उसको फिर आगे फर्दर राउंड्स में कोई और कॉलेज अलॉट नहीं होगा, बेटर नहीं होगा, जो भी मिल गया बस वही फाइनल हो जाएगा। तो किसी को अगर अपना कॉलेज फाइनल करना है कि भाई मुझे यही चाहिए, इसके अलावा कोई भी नहीं चाहिए, वो तो रिटेंशन फॉर्म भरे। जिसको नहीं चाहिए वो केवल ज्वाइन करके और रिटेंशन फॉर्म ना भरे चलेगा। लेकिन अगर किसी ने सपोज करिए थर्ड केस, अगर किसी को कॉलेज अलॉट हुआ, अगर किसी को कॉलेज अलॉट हुआ और उसने क्या किया, कॉलेज तो मिला, कॉलेज तो मिला उसे, लेकिन उसने क्या किया, नो ज्वाइन, अगर ज्वाइन नहीं किया, अगर उसने नो ज्वाइनिंग, ज्वाइन नहीं किया या फिर, या फिर कैंसिल कर लिया, ज्वाइन भी करके और कैंसिल कर दिया अपना ज्वाइनिंग, या तो ज्वाइन ही नहीं किया या गए और कैंसिल कर दिया, नहीं चाहिए उन्हें admission, they are not allowed for further, not allowed for further counselling. समझ रहे हो ना बात आप लोग? अगर आप कॉलेज ज्वाइन नहीं करेंगे या फिर कैंसिल कर देंगे अपनी ज्वाइनिंग सीट को, तो आगे अलाउड नहीं है, आपको आगे किसी भी राउंड में पार्टिसिपेट नहीं करने दिया जाएगा। अगर पार्टिसिपेट करना है ज्वाइन करिए कॉलेज और रिटेंशन फॉर्म मत भरिए, नहीं भरना है। अगर वही कॉलेज चाहिए ज्वाइन करिए, स्टेटस रिटेंशन फॉर्म भर दीजिए। अगर नहीं ज्वाइन करोगे, कॉलेज अलॉट हो गया लेकिन ज्वाइन नहीं किया या कैंसिल कर दिया उस सीट को, आगे पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे। मॉपअप राउंड जो होगा सेकंड के बाद में, उसमें भी वही बच्चा जा सकता है जिसने ज्वाइन किया हो और स्टेटस रिटेंशन फॉर्म नहीं भरा हो, या फिर जिसको कोई कॉलेज अलॉट ही नहीं हुआ हो स्टार्टिंग से, वो मॉपअप में जा सकते हैं। जिन्होंने फॉर्म कॉलेज उनको अलॉट हो गया लेकिन उन्होंने रिटेंशन फॉर्म भर दिया, तो वो मॉपअप में नहीं जा सकते, ना ही वो बच्चे जिन्हें, जिन्होंने कुछ ज्वाइनिंग कैंसिल की या फिर कॉलेज अलॉट हुआ था उन्होंने नहीं लिया, इस केस में, इस केस में और इस केस में, इन दोनों केसेस में वो मॉपअप राउंड में नहीं पार्ट ले सकते हैं। मॉपअप में ये पार्ट ले सकते हैं और ये पार्ट ले सकते हैं, ठीक है। ये सब आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। महाराष्ट्र में अब आपको आगे क्या करना है, बहुत सारे बच्चों को क्योंकि क्वेरी थी यही, अब आपको समझ में आ गया होगा आपको कैसे क्या चलना है, किस तरह से काम करना है। अच्छे से काउंसलिंग करिए और जो आप ये नंबर देख के कॉल कर देते हैं, कॉल नहीं करना है, व्हाट्सएप करा करें और सब्सक्राइब जरूर करा करें चैनल को, क्योंकि इस तरह की कई चीजें मिस कर देते हैं आप। तो अच्छे से काउंसलिंग करवाइए, दिक्कत नहीं आनी चाहिए आप लोगों को। अपना ब्रोशर प्रॉपरली पढ़ा करें तो सब चीजें क्लियर हो जाएंगी। Thank you.